हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सबका एक और सेशन। यानी आज हम प्रॉब्लम नंबर 14 पे आ गए हैं of the chapter motion in a straight line, जिसके topic equations in equations of motion के फोर्थ प्रॉब्लम यानी numerical पे हम पहुँच चुके हैं, जहाँ हम कंसेप्ट्स को न्यूमेरिकल्स के थ्रू समझने की कोशिश कर रहे हैं। ना सिर्फ कोशिश बल्कि उनको समझ रहे हैं, और इससे Physics आपके लिए काफी ज्यादा इजी बन जाती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी आज की डाउट। एक बार देखिए क्या बोलती है डाउट और क्या इसमें पूछा गया है, फिर मैं तो करवाऊँगा ही आपको, लेकिन एक बार आप खुद से अटेम्प्ट करते हैं तो चीजें आपके लिए आसान हो जाती हैं कि क्या-क्या चीज की कमी आपको रही इस क्वेश्चन में, या अगर आप सोल्व कर पाए तो कैसे मेरे वाले से वो डिफरेंट था, आपके लिए काफी ज्यादा हेल्पफुल ही रहने वाला है। Two balls are thrown simultaneously, एक साथ दो बॉल्स को थ्रो किया गया। वन बॉल ए, बॉल का नाम है A, thrown vertically upward with speed 20 metre per second. एक बॉल नीचे से ऊपर की तरफ फेंकी गई और इसकी इनिशियल वेलोसिटी 20 मीटर पर सेकंड थी ऊपर की तरफ जाते time. Initial velocity of ball A है ये, हाँ, और ग्राउंड से फेंकी गई। Other ball B thrown vertically downward from a height 40 metre. एक दूसरी बॉल को 40 मीटर की हाइट से, यहाँ से एक दूसरी बॉल को नीचे की तरफ फेंका गया 40 मीटर की हाइट से। यानी ये जो टोटल डिस्टेंस है दोनों बॉल्स के बीच स्टार्टिंग में, ये जो टोटल डिस्टेंस है एवरीवन, ये 40 मीटर है। ओके, इतना भी क्लियर हो गया। और उसको ऊपर वाली बॉल को नीचे की तरफ 20 मीटर पर सेकंड से ही फेंका गया, यानी इसकी वेलोसिटी भी नीचे की तरफ 20 मीटर पर सेकंड है, नीचे वाली की भी ऊपर की तरफ 20 मीटर पर सेकंड है। ये ऊपर वाली बॉल बॉल बी है। ओके, बोलता है किस पॉइंट पे दोनों बॉल्स मिलेंगी, वो अपने को टाइम भी निकालना पड़ेगा और वो डिस्टेंस भी निकालनी पड़ेगी जहाँ पे ये मिलेंगी। तो चलिए भाई स्टार्ट हो जाते हैं। पहले बात करते हैं ब्लू वाली बॉल की। ओके, तो मैं ब्लू कलर चूज कर लेता हूं इसके लिए। तो ब्लू वाली बॉल जब ऊपर की तरफ जाएगी एवरीवन, तो इसकी एक्सेलरेशन क्या होगी, वो बात ध्यान से सुनिएगा। तो जब भी बॉडी ऊपर की तरफ जाती है तो इसकी वेलोसिटी लगातार घटती है और हर सेकंड इसकी वेलोसिटी 9.8 मीटर पर सेकंड कम हो जाती है। यही रीजन है, थोड़ी देर के बाद घटते घटते जीरो हो जाएगी और बॉल उससे ऊपर नहीं जाएगी। तो ऊपर जाते हुए acceleration of the ball A is minus nine point eight metre per second square everyone. Clear है? ठीक है। मान लेते हैं ये दोनों बॉल्स किसी न किसी पॉइंट यहाँ यानी एक्स डिस्टेंस पे, ग्राउंड से एक्स हाइट पे दोनों बॉल्स मिल जाती हैं, ऐसा हम मान लेते हैं। ओके, तो बॉल ए के लिए ना एक्स हाइट यानी S is equal to U T plus half A T square का अगर मैं यूज करूँ बॉल ए के लिए, S is equal to U T plus half A T square, किसके लिए? फॉर बॉल ए, यहाँ लिख देता हूँ फॉर ए। ओके, तो एस कितना कवर करना है जहाँ पे दोनों मिलेंगी, कहीं ना कहीं तो मिलेंगी ना दोनों, हमने मान लिया एक्स पे मिलेंगी, तो यहाँ तक डिस्टेंस एक्स कवर करेगी ये, इनिशियल वेलोसिटी इसकी 20 थी, टाइम का हमें पता नहीं कितने टाइम के बाद ये दोनों मिलेंगी, टी ही रख देता हूं, नो प्रॉब्लम। प्लस में हाफ ऐसे का ऐसा, एक्सेलरेशन की वैल्यू माइनस नाइन पॉइंट एट है तो यहाँ माइनस आ जाएगा और यहाँ 9.8 और ये टी स्क्वायर ऐसे का ऐसा क्योंकि टाइम का पता ही नहीं कितना है। तो x will be equal to twenty t minus ये 2 इसको 4.9 पे काट देगा तो minus four point nine t square. काफी फेमस ये क्वेश्चन है, क्लास 9 में पूछने लगता है, Class 11 में भी उतना ही इंपॉर्टेंट ये रहता है, NEET में भी 2 या 3 बार कम से कम अलग-अलग सिचुएशंस देके सेम क्वेश्चन आपसे पूछा जा चुका है। ओके, और एथलेट वगैरह में भी इस तरह के क्वेश्चंस आते रहते हैं, तो घबराइएगा नहीं, बिल्कुल आसान है, बस आपको कंसेप्ट एक बार सीख लेना है कि कैसे ऐसे क्वेश्चन सोल्व करते हैं। अब सिंपल मैथ्स बच गया, तो ये मान लिया इक्वेशन नंबर 1 मेरे पास बच गई। अब बात करते हैं बॉल बी की, जो हमने रेड मानी थी। हाँ, तो फॉर बॉल बी यहां लिख देता हूं मैं, फॉर बॉल बी। अब बॉल बी को यहां तक पहुंचने के लिए कितना कवर करना भाई, टोटल 40 मीटर था, 40 माइनस एक्स ट्रेवल करना है फिर तो। हाँ, तो S is equal to U T plus half A T square apply करो बॉल बी के लिए। तो बॉल बी को डिस्टेंस कवर करनी है 40 माइनस एक्स मीटर, उसकी इनिशियल वेलोसिटी u है 20 मीटर पर सेकंड। अब आप बोलोगे कि सर इसकी वेलोसिटी नीचे की तरफ है तो इसको माइनस लो, कोई जरूरत नहीं है, कोई जरूरत नहीं है। क्यों? साइन कन्वेंशन आप अभी के लिए सुन लीजिए कि कोई जरूरत नहीं है। जब numerical नंबर 26 से 30 करेंगे ना, मैं कुछ मिसलेनियस बातें आपको, यानी कुछ हटके ऐसे ऐसे कंसेप्ट्स आपको उन 5 न्यूमेरिकल्स में बताऊंगा, आपने कभी नहीं सीखे होंगे। कोई चीज कब पॉजिटिव लेनी है, कब नेगेटिव लेनी है, उससे आसान तरीका नहीं हो सकता, इतनी मेरी गारंटी है। अभी के लिए सुन लीजिए, जिस तरफ बॉल जा रही है उस तरफ जाते टाइम अगर बॉडी की वेलोसिटी लगातार बढ़ रही है तो एक्सेलरेशन भी पॉजिटिव लेनी है। ओके, और यहां पे वेलोसिटी का कोई चक्कर नहीं है, पॉजिटिव लो नेगेटिव लो, अभी के लिए याद रख लो, आगे आपको क्लियर कर दूंगा क्यों। प्लस में हाफ एक्सेलरेशन कितनी है, नीचे की तरफ वेलोसिटी लगातार बढ़ेगी हर सेकंड, कितनी 9.8 बढ़ती जाएगी, तो पॉजिटिव लेंगे। कई लोग आपको नीचे की तरफ वाले एक्सेलरेशन नेगेटिव लेने को बोलते, बोलते हैं, ऊपर की तरफ वाली पॉजिटिव लेने को बोलते हैं। ना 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 ना, या तो उनका ही कंसेप्ट फॉलो करना, फिर, फिर उनके लिए आपको वेलोसिटीज भी ऐसे ही अप्लाई करनी पड़ेगी, डिस्प्लेसमेंट भी पॉजिटिव नेगेटिव लेनी पड़ेगी। और मैं बोलता हूं आपको और कुछ पॉजिटिव नेगेटिव नहीं लेना, सिर्फ एक्सेलरेशन का ध्यान रखना है। बॉडी ऊपर जा रही है एक्सेलरेशन नेगेटिव, नीचे आ रही है एक्सेलरेशन पॉजिटिव, बात खत्म। आगे बताऊंगा आपको, अगर सीधा चल रही है वेलोसिटी बढ़ रही है तो एक्सेलरेशन क्या लेनी है, घट रही है तो क्या लेनी है, वेलोसिटी अपोजिट डायरेक्शन में होगी तो एक्सेलरेशन पॉजिटिव या नेगेटिव, टेंशन मत लो, टाइम आएगा सब बताऊंगा। 30 न्यूमेरिकल्स के अंदर सारे कंसेप्ट कवर कर दूंगा आपके, एक भी नहीं बचेगा, ठीक है। हाँ, अब <coughs> सॉरी, अभी के लिए सिर्फ एक्सेलरेशन पे ध्यान रखना, प्लस माइनस का। एक्सेलरेशन नीचे की तरफ आती हुई बढ़ रही है वेलोसिटी, तो पॉजिटिव ले लो भाई, तो 9.8 प्लस का आ गया, इंटू में टी स्क्वायर, टी का पता नहीं, यहाँ पे रख दो। सो ये 2 जो है ये इसको 4.9 पे काटेगा, तो यहाँ से अपने पास इक्वेशन नंबर 2 बनेगी 40 minus x is equal to 20 plus 4.9 T square. इसको इक्वेशन नंबर 2 बोल दूँ। अब दोनों इक्वेशंस को ना ऐड कर दीजिए आप। अब मैं ग्रीन वाला यूज कर लेता हूँ, दोनों इक्वेशंस को ऐड कर दीजिए, adding equation 1 and 2, adding equation 1 and 2। कितना आसान हो गया आपके लिए टाइम निकालना। यस, तो 1 एंड 2 को अगर आप ऐड करेंगे तो लेफ्ट हैंड साइड ऐड करो दोनों की, x plus forty minus x, x plus forty minus x, right hand side add करो दोनों की, twenty plus four point nine T square. हाँ हाँ, उसमें क्या था भाई, twenty T plus four minus twenty T minus four point nine T square था, और इसमें क्या है, प्लस में twenty plus four point nine T square है। Four point nine T square से four point nine T square cancel, हाँ एक्स से x cancel, forty is equal to twenty T plus twenty, ये ट्वेंटी उस तरफ जाएगा, so twenty is equal to twenty T, यानी टाइम आएगा twenty by twenty. Yes sir, twenty twenty हो गया, ये तो 1 सेकंड का टाइम आ गया सर। हाँ, एक सेकंड के टाइम, टाइम के बाद दोनों मिल जाएँगी। अब कितनी डिस्टेंस पे मिलेंगी, धरती से कितनी हाइट पे दोनों मिलेंगी, फर्स्ट इक्वेशन में पुट कर दो यार वैल्यूज, यहाँ पे फर्स्ट इक्वेशन में वैल्यूज पुट कर दो। क्या पुट करोगे, x is equal to twenty T, T की वैल्यू 1 है, माइनस में four point nine T square, T की वैल्यू 1 है, 1 का स्क्वायर स्क्वायर रहेगा यहाँ पे, x is equal to twenty minus four point nine, यानी 15.1 आ गया मेरे ख्याल में। हाँ, 15.1 मीटर धरती से इतनी हाइट पे दोनों मिल जाएँगी। क्या क्लियर है आपको? इस तरह से आप कोई भी बॉल ऊपर से नीचे आ रही है, नीचे से ऊपर जा रही है, उस तरह की न्यूमेरिकल्स इजीली सॉल्व कर सकते हैं। इस कंसेप्ट से आपने क्या सीखा वो नाउ नोट डाउन करना अपनी नोटबुक में, और इस numerical को भी नोट डाउन रखना है। अब ऊपर जाने का नीचे आने का कोई भी numerical आया आप आराम से कर देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हम करेंगे एनथ सेकंड में बॉडी कितनी डिस्टेंस ट्रेवल करती है। उसके बाद हम चलेंगे ग्राफ से रिलेटेड 5 न्यूमेरिकल्स पे, फिर हम करेंगे 1 डायमेंशन में रिलेटिव वेलोसिटी का कंसेप्ट, और फिर हम 5 मिसलेनियस प्रॉब्लम ऐसी लेंगे जो हिला के रख देंगे आपके दिमाग को, यानी इस चैप्टर से कुछ भी आपका ऐसी चीज नहीं बचेगी जो आपको ना आती हो। So bye bye everyone, take care, see you soon in the next one. Till then कोई भी डाउट या प्रॉब्लम आपको है तो nine seven two nine eight five six one seven three पे दरवाजे हमेशा मेरे आपके लिए खुले हैं। कोई भी डाउट पूछिए किसी भी कोर्स से related, always available for you all. Bye bye everyone, take care, see you soon in the next one. Till then, keep learning. Jai Hind.